नमस्कार दोस्तों, मैं MANJIT KUMAR JHA आप सबका अपने YouTube channel PM study zone में स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा था। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियों के तहत उनको क्या-क्या अधिकार मिले हैं, इसके बाद उनकी न्यायिक शक्ति क्या सब है, फिर उनकी सैन्य शक्ति क्या है, उसके बाद उनकी जो आपातकालीन शक्ति है या और फिर उनकी वीटो शक्ति है, इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। और ये आशा करता हूं कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है दोस्तों, जिन लोगों ने राष्ट्रपति का वीडियो नहीं देखा हो तो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, आप उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज हम उससे आगे की ओर बढ़ते हैं और एक नया अध्याय शुरू करते हैं। नया जो अध्याय शुरू करेंगे आज हम लोग, उसका नाम है उपराष्ट्रपति। ठीक है दोस्तों, आइए हम लोग देखते हैं उपराष्ट्रपति के बारे में। दोस्तों, ये जो उपराष्ट्रपति का पद है ये कहाँ से लिया गया है? तो हमारे संविधान में उपराष्ट्रपति पद का जो व्यवस्था किया गया है वो यूएसए के संविधान से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? यूएसए के संविधान से, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। यानी हमारे देश में जो राष्ट्र उपराष्ट्रपति का पद है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति के पद से प्रेरित है। ठीक है दोस्तों, भारत में जो उपराष्ट्रपति का पद है वो राष्ट्रपति राष्ट्रपति के बाद दूसरा सर्वोच्च पद है। राष्ट्रपति के बाद दूसरा सर्वोच्च पद है। यानी जब वरीयता क्रम की बारी आती है तो उपराष्ट्रपति पद जो है वो राष्ट्रपति के बाद आता है। ठीक है, यानी वरीयता क्रम में इनका स्थान दूसरा है। इसके बाद उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। अब आप लोग पूछेंगे कि ये पदेन सभापति क्या होते हैं, तो आइए हम लोग देखते हैं कि पदेन सभापति क्या होते हैं। सबसे पहले तो उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा के सभापति होते हैं। क्या होते हैं? राज्यसभा के सभापति, सभापति होते हैं, परंतु ये राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, दो चीजें यहां पे है। एक तो ये राज्यसभा के सभापति होते हैं परंतु राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। ठीक है, इसीलिए इनको यानी उपराष्ट्रपति को राज्यसभा का पदेन सभापति कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, हमारे प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन, जिनका पूरा नाम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन था। यानी भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। आइए अब हम देखते हैं कि उपराष्ट्रपति जो है उस पद पर चुनाव के द्वारा जाते हैं, तो चुनाव लड़ने के लिए क्या योग्यताएं हैं? कुछ योग्यताएं निर्धारित की गई होंगी उपराष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ने के लिए। तो आइए हम उस योग्यताओं के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली जो योग्यता है उपराष्ट्रपति बनने के लिए वो है कि भारत का नागरिक होना चाहिए। यानी कोई भी ऐसे नागरिक जो भारत के नागरिक ना हो, यानी उनके पास विदेश किसी दूसरे देश की सदस्यता हो, वो भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बन सकते हैं। ठीक है। दूसरा जो योग्यता है वो ये है कि उनकी आयु 35 वर्ष पूरी हो चुकी हो। ठीक है। दूसरी योग्यता क्या है कि उनकी आयु 35 वर्ष पूरी हो चुकी हो, ये राज्यसभा सदस्य बनने की अर्हता रखते हो। ठीक है, यानी इनके पास इतनी योग्यता हो कि इन्हें राज, राज्यसभा का सदस्य चुना जा सके। ठीक है, और राज्यसभा सदस्य चुने जाने की योग्यता क्या है, इसको हम लोग संसद के अध्याय में पढ़ेंगे। यानी जब संसद अध्याय पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे कि राज्यसभा सदस्य चुने जाने की योग्यताएं क्या सब है। ठीक है, इसके बाद ये भारत सरकार या सार्वजनिक उपक्रम में कहीं भी किसी भी लाभ के पद पर ना हो। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखने वाली चीज़ है कि अगर कोई ऐसे व्यक्ति जो पहले से उपराष्ट्रपति हो या भारत सरकार में कोई मंत्री हो, तो ये सब पद लाभ का पद नहीं माना जाता है। ठीक है, यानी कोई भी मंत्री का पद हो या फिर ये पहले से उपराष्ट्रपति हो तो उस पद को लाभ का पद नहीं माना जाता है। ठीक है, जब इतनी योग्यताएं इनके पास हो जाएंगी तब ये उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए खड़े होने के योग्य हो जाएंगे। और जब ये खड़े होने के योग्य होंगे तो इनको 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक की आवश्यकता होगी जो इनका नाम प्रस्तावित करे इस चुनाव के लिए। ठीक है, तो उपराष्ट्रपति पद में चुने जाने के लिए कितने प्रस्तावक चाहिए? तो 20 प्रस्तावक चाहिए। और इन बीसों का जो प्रस्ताव होगा उसको अनुमोदित करने के लिए भी 20 सदस्य चाहिए। राष्ट्रपति में कितने प्रस्तावक अनुमोदक थे? तो उसमें 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक थे। लेकिन उपराष्ट्रपति में 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक होते हैं। और ये दोनों कहाँ के सदस्य होते हैं? तो संसद के सदस्य होते हैं। ठीक है दोस्तों, ये 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक जो होते हैं वो संसद के सदस्य होते हैं। ठीक है, उसके बाद जब इनका नाम प्रस्तावित और अनुमोदित हो जाएगा तब ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जाएंगे, यानी आरबीआई जाएंगे और वहां पर पंद्रह हजार रुपये बतौर जमानत राशि जमा करेंगे। ठीक है, यानी कि उपराष्ट्रपति पद पर खड़े होने के लिए पंद्रह हजार रुपये की जमानत राशि जमा करना पड़ता है। कहाँ? आरबीआई में। ठीक है, जब आप ये जमानत राशि जमा कर देंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में, तब आप उपराष्ट्रपति चुनाव में खड़े हो पाएंगे और उसके बाद उसका निर्वाचन होता है। तो देखते हैं हम निर्वाचन कैसे होता है। तो सबसे पहले तो इनका जो निर्वाचन होता है वो अप्रत्यक्ष होता है। अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष का क्या मतलब है? तो अप्रत्यक्ष का मतलब है कि इसमें भारत की जनता सीधे मत नहीं डालती है, यानी भारत की जो जनता है उसके जो चुने गए प्रतिनिधि हैं, यानी जिन प्रतिनिधियों का चुनाव जनता ने किया है वो प्रतिनिधि मिलके उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं, उसी को कहा जाता है अप्रत्यक्ष मतदान। ठीक है, यानी जो जनता के प्रतिनिधि हैं वो उपराष्ट्रपति पद के लिए मत डालते हैं और उपराष्ट्रपति का चयन करते हैं। ठीक है, और इनके निर्वाचन में जो निर्वाचक मंडल होते हैं वो संसद के दोनों सदनों को मिलाकर के होते हैं, यानी संसद के दोनों सदनों के जो सदस्य होंगे वो इनके निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं। ठीक है, और संसद के दोनों सदनों के सदस्य कहने का मतलब है कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य भाग ले सकते हैं। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना जरूरी है कि राष्ट्रपति के चुनाव में जो था वो संसद के केवल निर्वाचित सदस्य भाग लेते थे, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के केवल निर्वाचित सदस्य भाग लेते थे। लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में क्या है कि निर्वाचित सदस्य तो भाग ले ही सकते हैं, लेकिन मनोनीत सदस्य भी भाग ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दूसरी बात है कि राज्य के जो विधानसभा या विधान परिषद होते हैं उनके सदस्य उपराष्ट्रपति के चुनाव में मत नहीं डालते हैं। ठीक है, यानी उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें राज्य विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य मत नहीं डालते हैं, लेकिन राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य मत डालते हैं। ऐसी व्यवस्था क्यों की गई? तो ये कहा गया कि राष्ट्रपति जो हैं वो देश के साथ साथ राज्यों का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। ठीक है, इसीलिए उनके चुनाव में राज्य के प्रतिनिधि भी मत डाल सकते हैं। परंतु उपराष्ट्रपति जो हैं वो राज्यसभा के सदस्य होते हैं और वहां पर जो राज्य के चुने हुए सदस्य हैं वो आप वहां पर उपस्थित होते हैं, तो संसद के दोनों सदनों के सदस्य मिलाकर ही मत डालते हैं। ठीक है, उसके बाद जब निर्वाचन प्रक्रिया पूरी हो जाती है और उपराष्ट्रपति का चुनाव पूर्ण हो जाता है तो उनको पद एवं गोपनीयता की शपथ लेनी पड़ती है। क्या लेनी पड़ती है? पद एवं गोपनीयता की शपथ। और ये शपथ उन्हें कौन दिलाता है? तो ये शपथ उन्हें भारत के राष्ट्रपति दिलाते हैं। ठीक है, यानी उपराष्ट्रपति को अपने पद की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति दिलाता है। ठीक है, इसके बाद उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? तो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। ठीक है, हालांकि इससे पूर्व भी इनको हटाया जा सकता है। कब कब? या तो ये स्वयं इस्तीफा दे दे, या इनकी मृत्यु हो जाए, या राज्यसभा द्वारा इनको हटाया जाए। यहाँ एक चीज ध्यान रखने वाली बात है कि राष्ट्रपति को जब हटाना होता है तो उन पर महाभियोग लगाया जाता है, वो भी संसद के दोनों में से किसी सदन में लाया जा सकता है। लेकिन उपराष्ट्रपति को जब हटाना होगा तो हमेशा शुरुआत राज्यसभा से ही होगा, मुख्य कार्य राज्यसभा का ही होगा, लोकसभा बस अपनी अनुमति देगा। ठीक है, और जब उपराष्ट्रपति को हटाना होगा तो चौदह दिन पूर्व उनको नोटिस दिया जाएगा। ठीक है, चौदह दिन की इस अवधि के पूर्ण होने के बाद राज्यसभा में पूर्ण बहुमत के द्वारा उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है। ठीक है, इसके बाद उपराष्ट्रपति को वेतन कितना मिलता है? तो उपराष्ट्रपति को वेतन चार लाख रुपए महीना मिलता है। ठीक है, यानी उपराष्ट्रपति को कितना वेतन मिलता है? भारत के उपराष्ट्रपति को वेतन चार लाख रुपए महीना मिलता है। इसके अलावा इनको अन्य भत्ते एवं अन्य सुविधाएं जैसे बंगला, गाड़ी, फोन इत्यादि की सुविधाएं दी जाती है। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने उपराष्ट्रपति के बारे में कुछ बेसिक चीज़ों को देखा और समझा है और आशा करता हूं कि ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें। धन्यवाद।